बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, मैं आचार्य विनोद भारद्वाज आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। सरदर्द होगा चुटकियों में दूर, अपनाएं कुछ अचूक उपाय और एक माला बेहद खास है सरदर्द के लिए, मानसिक शांति के लिए। इसके बारे में भी हम आपको बताएंगे और जानकारी देंगे। लेकिन आपके लिए कुछ खास जानकारी लेके आता हूं ताकि आप अपने विघ्न बाधाओं को दूर कर सकें, क्योंकि परहित सरिस धर्म नहीं भाई। दूसरों की पीड़ा में यदि आप सहायक की भूमिका अदा करें तो उससे बड़ा धर्म हो ही नहीं सकता है। तो यदि आप अपनी जन्म kundli को दिखा के अपने भाग्य के बारे में जानना चाहते हैं, यदि आप वर्ष फल बनवाना चाहते हैं, यदि आप अपने जीवन की समस्त विघ्न बाधाओं को दूर कराना चाहते हैं या कहीं अटक गए हैं या कहीं उलझ गए हैं, उस उलझन को सुलझाना चाहते हैं, तो अपना मोबाइल उठाइए, टाइप करिए W W W dot astro tak dot com, Vinod Bhardwaj profile को सेलेक्ट करिए, अपने सुंदर क्वेश्चन को, अपने जो जीवन के उलझन वाले क्वेश्चन को हमारे पास भेज दीजिए। एक उपाय, सुंदर सा उपाय आपकी उलझनों को दूर करके आपके लिए सुंदर रास्ता तैयार कर, आपके लिए सुंदर रास्ता तैयार कर देगा। यदि आप फोन से बात करना चाहते हैं तो भी आप सादर आमंत्रित हैं, आप यहीं से हमारे पास तक आ सकते हैं, सीधे बात करके अपने बारे में जान सकते हैं। अब बात करते हैं, यदि सर में दर्द हो रही है तो क्या करें, क्योंकि क्योंकि सर की पीड़ा व्यक्ति को पागल कर देती है, व्यक्ति के जीवन में दुखों का कारक बन जाती है। सर के दर्द होने पे मृत्यु के समान मालूम मालूम पड़ता है। कभी-कभी तो सर दर्द से ब्रेन हेमरेज भी हो जाता है, सर की नस फट जाती है।
व्यक्ति असहाय हो जाता है, सर पकड़ के बैठ जाता है, उसके साथ घर के लोग भी परेशान हो जाते हैं। इतनी असहज स्थिति बन जाती है सर पीड़ा वाले की कि मृत्यु का निश्चित रूप से वरण हो जाए, लेकिन सर दर्द ना हो, क्योंकि सर दर्द जैसे सर पे कोई हथौड़ा मारे व्यक्ति त्रस्त हो जाता है। एक उपाय देता हूं, यदि आपको सर दर्द रहता है तो अजमा के देखिएगा। पहला कार्य, सर दर्द हो तो दोनों आंखें बंद कर लो। आंखों बंद करके आज्ञा चक्षु, दोनों भौों के बीच में आज्ञा चक्षु है, आंख बंद करके ऐसे धीरे धीरे यहाँ पे आप पिंच करिएगा, पिंच करिएगा, आपको सर दर्द में धीरे धीरे आराम मिलेगा। आंखें मत खोलिएगा, वहां पे हल्का हल्का मारते चलिएगा। ओम नमः शिवाय का पाठ करें, भगवान शिव की आराधना करें। एक स्फटिक की माला, ऐसी माला सोमवार के दिन भगवान शिव की पिंडी पे गंगा जल से धुल करके अर्पण करा करके अंदर पहने, ऐसे नहीं जैसे मैं पहना हूं कपड़े के ऊपर, मैं तो आप लोगों को दिखाने के लिए पहना हूं, अंदर पहने और हमेशा पहने रखें। स्फटिक के माले से देखिएगा मन की तमाम दिक्कतें, सर की तमाम दिक्कतें आपके कंठ की नसों से होती हुई, क्योंकि यह माला शीतल होता है, ठंडा होता है, इसकी ठंडाहट से पूरा मस्तिष्क में जो भी उग्रता गर्मी है वह समाप्त हो जाएगी, जैसे जलती आग में पानी डाल दिया जाए। सर की पीड़ा से आपको आराम मिलेगा। इस कार्य को जरूर आजमा के देखिएगा। कार्यक्रम अच्छा लगा है तो ओम नमः शिवाय का पावन पवित्र नाम लिख करके इस कार्यक्रम को मित्रों जरूर शेयर करिएगा। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।